Hello everyone, this is Amandeep and you are watching Pro Info's YouTube channel. Guys, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे अबाउट html, जो एक ऐसी लैंग्वेज है जिसके साथ आप वेब पेजेस को क्रिएट करते हैं। इस वीडियो में हम html language के कुछ कंपोनेंट्स की बात करेंगे और साथ ही बात करेंगे एक रैंडम और फर्स्ट html program structure की कि आप कैसे एक सिंपल html का प्रोग्राम क्रिएट कर सकते हैं अपने फ़ोन पर और उसका आउटपुट कैसे चेक कर सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं इन सभी ऑप्शंस के बारे में। HTML stands for Hypertext Markup Language, जो मोस्ट वाइडली यूज्ड लैंग्वेज है ऑन वेब, जिसके साथ वेब पेजेस को क्रिएट किया जाता है। html को क्रिएट किया था टिम बर्नर्स ली ने in late 1991, but HTML 2.0 first standard HTML specification था जिसे पब्लिश किया गया था इन 1995। HTML 4.01 एक मेजर वर्जन है HTML का और इसे पब्लिश किया गया था इन द लेट 1999। दो HTML 4.01 version widely use किया गया, बट करंटली हम HTML 5 version को यूज़ करते हैं जो एक एक्सटेंशन है टू HTML 4.01 और इस वर्जन को पब्लिश किया गया था इन 2012। HTML एक मार्कअप लैंग्वेज है जिसका मतलब है कि आप HTML को यूज़ करते हैं सिंपली टेक्स्ट डॉक्यूमेंट को मार्कअप करने के लिए। मीन्स कि हम एक डॉक्यूमेंट में HTML के टैग्स जो कि उसके कंपोनेंट्स होते हैं प्रोग्राम बनाते वक्त, उन टैग्स को यूज़ करते हैं ताकि वेब ब्राउज़र ये समझ पाए कि उसे क्या डिस्प्ले करवाना है। HTML में बहुत सारे टैग्स यूज़ किए जाते हैं। इन टैग्स को एंगल ब्रैकेट्स के बीच में रखा जाता है। कुछ टैग्स के अलावा ज़्यादातर टैग्स की क्लोजिंग भी होती है और स्टार्टिंग भी होती है। किसी टैग को स्टार्ट करना हो तो उसे एंगल ब्रैकेट में उसके पर्टिकुलर नाम से स्टार्ट किया जाता है और क्लोजिंग भी उसी नाम से होती है, लेकिन क्लोजिंग टैग में आपको एक स्लैश भी देखने को मिलेगा। अब अपनी स्क्रीन पर कुछ टैग्स की एग्जांपल्स देख सकते हैं, जैसे कि doc type, HTML, head, title, body, H one and P tag. ये सभी टैग्स कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट टैग्स हैं और ज़्यादातर HTML basic programs में ये टैग्स यूज़ होते हैं। और आगे आप इनकी एग्जांपल्स भी देखेंगे कि ये क्या-क्या फंक्शंस परफॉर्म करते हैं। चलिए सबसे पहले उन ऐप्स के बारे में जानते हैं जिनकी आपको ज़रूरत पड़ेगी इस HTML को अपने एंड्रॉयड फ़ोन पर यूज़ करने के लिए। तो सबसे पहले हम अपने प्ले स्टोर को ओपन कर लेंगे। प्ले स्टोर में आपको एन राइटर इसे टाइप करना है। एन राइटर एक फ्री HTML एडिटर है जिसे यूज़ करके आप HTML के प्रोग्राम को बना सकते हैं। यहाँ पे मैंने ऑलरेडी एन राइटर को इंस्टॉल किया गया है, इसलिए यहाँ पे मैं इसको डायरेक्टली ओपन कर लूँगा।
इसे ओपन करने पे आपको इस वे से स्क्रीन दिखेगी। यहाँ पे आप प्लस पे चले जाओगे तो आपको एक नई स्क्रीन आ जाएगी। html का बेसिक प्रोग्राम लिखने के लिए सबसे पहले जो हम टैग को यूज़ करेंगे वो है html tag. वैसे तो कुछ प्रोग्राम्स में अगर आप सिस्टम में यूज़ करें तो आप डॉक टाइप स्पेस html लिख सकते हैं, जो कि वर्जन बताता है कि आप कौन सा html version use कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं ये एंगल ब्रैकेट है और पहला टैग इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ html. तो जैसे आप html लिखेंगे यहाँ पे आपको हिंट भी आ जाएंगे, आप इसको टच करके टैग को क्लोज़ कर सकते हैं। देन सेकंड टैग आ जाता है हेड टैग। हेड लिखा, यहाँ पे एग्जांपल आ रही है, आप इसको टच करके हेड टैग को क्लोज़ कर सकते हैं। और हेड के बीच में हम टाइटल लिखते हैं, जो कि आप किसी भी website को ओपन करेंगे तो उसके ब्राउज़र के ऊपर टैब के ऊपर जो टाइटल दिखता है वो टाइटल में लिखा जाता है। फ़ोन में वो टैब नहीं दिखता है, मैक्सिमम चांसेस होते हैं कि वो नहीं दिखेगा क्योंकि उसमें नॉर्मल विंडो आती है। तो आप टाइटल चाहें तो रख सकते हैं, अदरवाइज़ इसको आप स्किप कर सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पे टाइटल को ऐड कर रहा हूँ। टाइटल लिखने के बाद आपको जो भी टाइटल चाहिए वो आप यहाँ पे मेंशन करेंगे। जैसे मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ फर्स्ट html program. उसके बाद टैग क्लोज़ करने के लिए यहाँ पे आपको स्क्रीन पे एक एंगल ब्रैकेट और स्लैश का ऑप्शन दिखेगा। आप इसे जैसे ही टच करेंगे तो ऑटोमेटिकली टाइटल टैग क्लोज़ हो जाएगा। उसके बाद फिर आप इसी एंगल ब्रैकेट और स्लैश पे टच करेंगे तो हेड भी क्लोज़ हो जाएगा, क्योंकि सॉफ्टवेयर जानता है कि हेड के बीच में टाइटल आता है, देन टाइटल को क्लोज़ करना है और देन हेड को। उसके बाद नेक्स्ट टैग आप स्टार्ट करेंगे एंगल ब्रैकेट और बॉडी टैग। यहाँ पे हिंट में आ रहा है क्योंकि इसी के बाद बॉडी टैग को यूज़ किया जाता है, इसलिए ऑटोमेटिकली आ रहा है। आप इसको टच करेंगे तो यहाँ बॉडी टैग स्टार्ट हो जाएगा। अब हमें एक ऐसा प्रोग्राम बनाना है जिसमें एक हेडिंग हो और नीचे एक पैराग्राफ टाइप किया हो। तो उसके लिए हेडिंग्स बनाने के लिए html में H one, H two, H three, H four ऐसे अप टू एच सिक्स तक हेडिंग टैग्स होते हैं। तो यहाँ पे मेरे को फर्स्ट हेडिंग बनानी है तो मैं यहाँ पे एच वन टैग इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ। एच वन के आगे मैंने कुछ हेडिंग रख ली है, जैसे यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ हेडिंग में फर्स्ट प्रोग्राम। ये हेडिंग आप कुछ अपने अकॉर्डिंग लिख सकते हैं। उसके बाद एंगल ब्रैकेट और स्लैश पे टच करूँगा तो ये एच वन टैग क्लोज हो जाएगा। उसके बाद मुझे पैराग्राफ बनाना है तो एंगल ब्रैकेट में मैं पी टैग को इंट्रोड्यूस करूँगा। पी की एग्जांपल आ गई, अब इसको टच कर सकते हैं, पी टैग आ गया। और इसके आगे हम वो पैराग्राफ लिख लेंगे जो भी हमें लिखना है। तो पैराग्राफ में मैं कुछ लाइंस लिख रहा हूँ। This is my first program of H T M L.
And here I have used, enter कर सकते हैं सम टैग्स। ये लाइन लिखने के बाद एंगल ब्रैकेट और स्लैश पे टच कर लें, पैराग्राफ टैग क्लोज हो जाएगा। देन आप फिर एंगल ब्रैकेट और स्लैश पे टच कर लें तो बॉडी टैग क्लोज हो जाएगा। देन एंटर करके फिर आप इसी पे टच कर लें तो html क्लोज हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे html से स्टार्ट किया था, देन हेड आया, टाइटल आया, टाइटल में हमने कुछ लिखा, title close, head close, then body आया, उसमें एच वन क्योंकि हेडिंग चाहिए थी, एच वन को क्लोज़ किया, देन पैराग्राफ टैग आया, पैराग्राफ की लाइन लिखी, पैराग्राफ को क्लोज़ किया और ये बॉडी क्लोज हो गया और html। तो इस वे से एक बेसिक प्रोग्राम लिखा जाता है html का। इसको सेव करने के लिए यहाँ पे सेव का ऊपर आपको ऑप्शन दिखेगा थर्ड नंबर पे, प्लस के आगे फोल्डर और एक सेव का ऑप्शन। आप इस पर टच करके यहाँ पे कहीं भी इसे सेव कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं अपने फाइल मैनेजर में ही इसको, यहाँ डाउनलोड्स के फोल्डर में इसको सेव कर रहा हूँ। ये डाउनलोड का फोल्डर है, तो यहाँ पे हम इसका नाम चेंज कर लेंगे। जैसे यहाँ पे लिख रहा हूँ मैं प्रोग्राम, ये यूज़र डिफाइंड नेम है, आप कुछ भी रख सकते हैं और इसको सेव कर लेंगे। तो प्रोग्राम सेव हो गया। अगर आप यहाँ पे भी इसके आउटपुट देखना चाहते हैं तो यहाँ पे ये प्ले का बटन है नीचे, आप इस पर टच करेंगे तो ये आउटपुट आ जाएगी। आप देख सकते हैं आउटपुट में हेडिंग आ रही है फर्स्ट प्रोग्राम और नीचे पैराग्राफ लिखा था तो वो सिंपल फॉन्ट में और सिंपल साइज़ में आ रहा है। यहाँ से बैक करके आप वापस जा सकते हैं। इसको मिनिमाइज़ करके आप फोल्डर के ऑप्शन पे जा सकते हैं, जहाँ डाउनलोड्स के फोल्डर में मैंने इसको सेव किया था। ये फाइल मैनेजर ओपन किया है, देन हम डाउनलोड्स पे चले गए तो डाउनलोड्स में आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रोग्राम डॉट html है। इसको जैसे मैं टच करूँगा तो ये पूछेगा किससे ओपन करना है, तो ये ब्राउज़र से खुलता है। यहाँ पे गूगल क्रोम को टच कर रहा हूँ तो आप देख सकते हैं गूगल क्रोम पे ये ओपन हो जाएगा और गूगल क्रोम पे यहाँ पे हेडिंग आ रही है फर्स्ट प्रोग्राम और नीचे पैराग्राफ आ रहा है। तो इस वे से आप html का एक बेसिक प्रोग्राम क्रिएट कर सकते हैं और उसको कैसे ब्राउज़र पे ओपन करते हैं उसका कंसेप्ट था। तो ऐसे ही कुछ और टॉपिक्स को हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियोस में अबाउट html। आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो बेनिफिशियल लगी तो इसे लाइक और शेयर करें, सब्सक्राइब करें प्रो इन्फोज यूट्यूब चैनल को and keep watching the channel.